पंजाब के मानसा क्षेत्र में लगातार बारिश के बाद गाँव 24 गाँव में कपास की फसल को नुकसान पहुँचा है, क्योंकि खेतों में पानी भर गया है। कृषि विभाग अभी तक किसानों को हुए नुकसान का आकलन नहीं कर पाया। इस बीच किसान संघों ने कहा है कि उन्होंने सभी ब्लॉकों में फसल को हुए नुकसान का आकलन करने के लिए स्वयं एक सर्वेक्षण करना शुरू कर दिया है। दरअसल इस सीजन में कपास की फसल की बम्पर पैदावार होने की उम्मीद थी, लेकिन प्रतिकूल मौसम ने किसानों को चिंतित कर दिया, क्योंकि उन्हें डर है कि उपज प्रभावित हो सकती है। वहीं किसानों को हुए नुकसान से नाराज किसानों ने कल मानसा जिले के झुनीर में तहसीलदार कार्यालय के बाहर बीकेयू के बैनर तले धरना दिया। प्रदर्शनकारियों ने क्षतिग्रस्त फसल के मुआवजे की मांग भी की। उधर भारतीय किसान यूनियन एकता के जिला अध्यक्ष राम सिंह भैनीबाग ने कहा है कि हाल ही में हुई बारिश के निचले इलाकों में कपास की फसल को डुबो दिया गया, डूब चुकी है, जिससे जिले के 24 से अधिक गाँव प्रभावित हुए हैं। वहीं कवक से प्रभावित कपास की फसल को बहुत नुकसान हुआ है और अब ये नहीं खिलेगी। उनका कहना है कि कपास के खेतों में खड़ा पानी काला हो रहा है और पौधे मुरझा रहे हैं। कपास और धान के अलावा लगातार बारिश के कारण क्षेत्र में सब्जियाँ भी प्रभावित हुई हैं। कृषि विभाग द्वारा किए गए एक प्रारंभिक सर्वेक्षण से संकेत मिला है कि हिसार जिले में भी हाल ही में हुई भारी बारिश के कारण लगभग उनतालीस हजार हेक्टेयर भूमि में उगाई गई कपास की फसल को 50 फीसद से अधिक नुकसान हुआ है। सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक इस मानसून में कपास सबसे ज्यादा प्रभावित हुई है। उस समय नुकसान हुआ है जब फसल चल रही थी। सर्वेक्षण रिपोर्ट विभिन्न ब्लॉकों में फील्ड स्टाफ से प्राप्त रिपोर्ट और जिले में तीन दिन की बारिश के बाद प्रभावित किसानों की शिकायतों के आधार पर संकलित की गई थी। रिपोर्ट में कहा गया है कि जिले में इस खरीफ सीजन में एक लाख उनतीस हजार आठ सौ चौदह हेक्टेयर में कपास की खेती की जा रही है, जिसमें इक्कीस हजार एक सौ उन्नीस हेक्टेयर में पिचहत्तर फीसदी से अधिक तो सत्रह हजार आठ सौ हेक्टेयर में पचास से पिचहत्तर फीसदी फसल को नुकसान पहुँचा है। विभाग के अधिकारियों ने कहा है कि उकलाना, बड़वाना और नारनौंद प्रखंड सबसे ज्यादा प्रभावित हैं, क्योंकि इन क्षेत्रों के खेतों में पानी भर चुका है। कपास के खेत जो अभी भी जलमग्न हैं, किसानों को कुछ नहीं मिलेगा और ये पूरी तरह से तबाह हो सकती है। Bureau report, market times TV.